मैं अनन्दमार्गी हूँ, मैं भागवत धर्म को मानता हूँ, इसलिए आजन मेरे मन में एक संका है, जहां गीता कहती है, धर्मस्त अपनार था है, सम्भवामी जुगे जुगे, और मुसल्मानों से सुनता हूँ, मुहम्मद इस दा लास्ट पेगंबर, मेरा सक है कि परमात् अल्ला की सिरिष्टी इन्फिनाइट वेब्स में चल रहे हैं, तो इन्फिनाइट समस्याएं आगे आएंगी, तो हुआ मुहम्मद दा लास्ट पेगंबर, अगर ये सही है, तो गीता का या कृष्ण का या घोष्णा संभवामी जुगे जुगे, क्या गलत है, भाई साब अच्छा सवाल पूछा है, उन्होंने वालिद भगवत गीता का, जिसमें कृष्ण कहते है, उन्होंने कहा संस्कृत में तरजुमा नहीं किया, श्री कृष्ण कहते है, कि जब भी इस धर्ती पे जुल्म होगा, तो उस वक्त भगवान एक पैगंबर को भीजेंगे, और हर दोर में एक पैगंबर आएगा, सम्भवान योगी एउगे, हर योग में आएगा, तो भाई का सवाल है, क्या क्रिश्ण गलत है, आप मसल्मान कियुं कहते हैं कि मुम्म्म्ह caregivers अाखरी पैगंबर है, मैसाब सबसे पहले, हम कहते हैं मुम्म्मदि अाखरी पैगंबर है, क्य بَاَحَدِمْ مِرْجَالِكُمْ وَلَاكِ رَسُولُ اللَّهُ وَخَاتْمٍ النَّبِينَ وَقَعَنَ اللَّهُ بِكُلْ لِشَهِ النْعَلِيمًا کہ محمد ﷺ آپ لوگوں میں سے کسی کے والد نہیں ہیں لیکن خاتم النبین ہے آخری نبی ہے کیونکہ قرآن مجید میں کہا گیا ہے کہ محمد ﷺ آخری نبی ہے ہم اس پر یقین رکھتے ہیں جہاں تک کہ آپ نے کہا شریح کشن میں شریح کشن کے بات کو मानता हूँ कि जब भी इस धर्ती पे गलत काम होंगे उस वक्त खुदा एक पैगंबर को भेजते हैं और हर दोर में एक पैगंबर भेजेंगे बिल्कुल गलत नहीं है आपको समझने में गलती हुई क्यूंकि जब आप पढ़ेंगे भगवत गीता भगवत गीता को कहा गया है कि ये वेद का निचोड़ है और जब आगे आप पढ़ेंगे लिखा हुए कल की पुराना में कल की पुराना में लिखा है कल की पुराना चाप्टर नमबर दो श्लोक नमबर 5, 7, 11, 15 में लिखा है कि एक कल की आउतार आएंगे जो कल यूग में आएंगे और कल यूग आखर यूग होंगा और ये कल की आउतार लोगों को सही रास्ता दिखाएंगे और ये कल की आउतार के वालित का नाम है विश्नु यास मतलब भगवान का नुकर अर्बी में अब्दुल्ला जो नाम थे मुहम्मद स्थल्लाव सल्म के वालित का उनके वालिता का नाम होंगा सुमती सुमती मतलब अमन, शान्ती अर्बी में होंगा आमिना जो नाम थे मुहम्मद स्थल्लाव सल्म के वालिता का नाम वो पैदा होंगे अमन के शेर में जो है मक्का वो पैदा होंगे ऐसे खांदान में जो उस शेर के चीफ होंगे हम जानते हैं मुहम्माद स्वालों स्वालों कुरेश खांदान में पैदा हुए उनके चार करीब दोस्तों होंगे हम जानते हो चार खुल्फा राशिदीन हैं हदर्थ अबुबकर, हदर्थ अमर, हदर्थ उस्मान, हदर्थ अली रदलाव अनु अल्ला सुमानाओ टाले की रह्मत सब पे हो उनको सबसे पहली वही मिलेंगी एक गार में एक केव में हम जानते हैं मुहमत सबसे पहले वही मिली गारे हिला में उनको राक्त के वाद सबसे पहले वही आएंगी वो इविल माइगरेट नौट वर्थ एन कम बैक और मुहमत सबसे अल्ला सुम मदिना में हिज्रत के और फिर से वापिस मक्का लोटे ये सारी निशानिया जो लिखे कल के आउतार के बारे में वो हू वो हू उतरती है मुहमत सबसे पहर यूग में एक आउतार आएंगा आखरी यूग होएंगा कल यूग ये कल यूग है भाई साब ये कल यूग है और कल यूग के आकरी आउतारे कल के आउतार जिसका नाम कुरान मजजीद में लिखा गया है मुमास सल्लाव सल्म तो ये जो आपकी भगवत गिता में लिखा है मेरे इसाब से सही लिखा हुआ है कि हर यूग में एक आउतार आएंगा और आखरी योग है लिखा हूए कलकी पुराना में वो कलयोग है और कलयोग के उतारे कलकी उतार तो आप सबको जोड़ेंगे तो पता लगता है कि आपके वेद मेंभी कई निशानिये मुहमब 기чес理 की बार मुहमब का खिकर है कमस कम एक सो हवाले तुम्हें देख सकता हूँ जिसमें मुहम्मद صلی اللہ सल्म का दिकर है अगर आप पढ़ेंगे अगर आप पढ़ेंगे भविश पुराना परवतीन, खंड़तीन, अदेटीन, श्रोकास पांच से आठ उसमें कहा गया है के मुहम्मद صلی اللہ सल्म आएंगे और वो एक फॉरेनर रहेंगे और वो डेजर्ट से आएंगे लिखा है भविश पुराना में परवतीन, खंड़तीन, अदेटीन, श्रोकास 10 से 27 में हमस सल्म का दिकर है अगर आप पढ़ेंगे कुंटप सुकतास, अथरवावेद, किताब नमबर 20 चप्टर नमबर 127, श्रोक नम्बर 21 से 24, उसमें हमस सल्म का दिकर है मिंहमस सल्लाब का दिकर कई जगह वेद के अंदर है, कई जगह पुराना में है तो अगर आप भववद गीता को लेते है, पुराना को लेते, इकल की पुराना को लेते और एक मांते है तो सारे इस श्लोका कह रहे है कि आकरी पैगंबर आने वाले मुहमाद स. लौब तॉल्य में मानना चाहिए भाई सब भाई सब्षय बहुत कि बहुत मानते आप देखिए मैं मानता किसी नहीं हूँ मैं तर्क के एस grateकर जो मेरा लौजिक एंड़िया को मैंनाना का मतला हूं बांद के मानना अँखêuल क्स उड़िछा में लिखा है जो आने वाले आकरी वतार जो पुरान कल की पुराह tonnes करना पुर्वान के बात नहीं दोगा। पुरान का उद्यस है कि दूसरे को कश्ट देना पाप है दूसरे का भलाई करना पुन्य है मैंने कब बोला कि दूसरे को कश्ट दो दूसरे के भलाई मत करो मैं कह रहा हूं इस अधार पर मैं पुरान कि कुरान में लिखे लगा दूसरे को कश्च दो कुरान में लिखे दूसरे को कश्च मत दो कुरान में लिखे दूसरे की मदद करो इसके ओपर बहस ने हो रही है बहस हो रही है कल की पुराना पे कल की आउतार पे आप आखरी पेगंबर में मानते हैं के नहीं है मैं पूछ रहा हूँ मुझे कलकी पुरान का दियन नहीं है कलकी पुरान का दियन नहीं है डाक्टर साभ मुझे कलकी पुरान का दियन नहीं है तो आप अगर बुद्धी के उपर आप मानते हैं तो मेरी ये आपसे इलतिजा रहेंगी कि कल की पुराना पड़ो और ये जाच पड़ताल करो कि कल की आउतार कोन है और कल की आउतार की तेकी करो आप इंशालला मुम्मद सुल्ण में मानेंगे तो मेरी आपसे इलतिजा है कि आप इस पे तेकी करो कि आखरे उतार कोन है और इंशालला आपको हिदाद देंगे अल्लाद आला मेरे एक भाई को दूसरा सवाल पुछने के लिए दिया एक छोटा से सवाल पुछ सकता हूँ एक छोटा बेरी बेरी मुसलमान लोगों को जब कोई हिंदू मिलता है तो बोलते हैं उसको आदा वर्ष लें किसी मुसलमान को बोलते है असलम आलेकुम मुझे लगता है कि एक मुसलमान हिंदू और मुसलमान के बीच भेदबाव करता है किरपिया आप असपर्स कीजिए इसको भाई साब का सवाल है कि अगर कोई मुसल्मान हिंदू से मिलता है तो आदाब अर्स करता है अगर कोई मुसल्मान से मिलता है तो असलाम उनको कहता है तो हिंदू मुसल्मान में भेदबाओ क्यों भाई साब हिंदू मुसल्मान में भेदबाओ तो रहेंगा मैं आपके सवाल का जवाब दूनिगा क्योंकि हिंडू हिंदू और मुस्लिम मुस्लिम है लेकिन एक दूसरे का साथ देना चाहिए और एक दूसरे को संमझना चाहिए पहले भाई साथ इसने सवाल किया था उन्होंने मुझे अदाप कहा तो मैंने उनसे कहा सलालेकुम कहा कि ने कहा ना हिंदू ने मुझसे कहा कि अदाब कहा कि ने मैंने उसे सलाम कहा कि ने जी मैं गौर किया था गौर किया माशाला लेकिन तो गौर कि तो कहा कि ने कि आपने ऐसा नहीं कहा वो हिंदु वाय ने मुझे आदाब का दॉक्टर साब यू आर नोट अनली वन मुसलमान आई से लाक्स अप मुसलमान बट इस क्वालिटी फाइंड अनली इन यू अनली इन मी माशादा अनली इन यू वाय साब कह रहें कि वो खोध मुसलमान को जानते सिर्ए मुझे मैं देखा कि मैंने सलाम का जी, इसकी वजह यहाए क्यूंके उल्मा पॉख एक्तिलाफ है कि आप गईर मुसलमान को सलाम कर्सकते के ने पहला यह जान ले स्सलाम Ao A.A. की मानी क्या है السلام علیکم کی معنی ہے کہ آپ پہ سلامت ہی ہو السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتو آپ پہ سلامت رہے رحمت رہے اور برکت رہے नहीं इसमें اقتلاف ہے مسلمانوں میں مسلمان علماء میں کہ آپ گہر مسلمان کو سلام کر سکتے کہنے ہیں گہر مسلمان کے سلام کا جواب دے سکتے इसमें اقتلاف ہے کیونکہ एक حدیث ہے जिसमें आला कि रूस फर्माते کیونکہ एक حدیث ہے जिसके अंदर यहूद लोग مسلمان کو कहते असाम आलेकुम असाम आलेकुम का मानी आप पे मौत हो साम के मानी मौत असाम आलेकुम आप पे मौत हो तो अल्ला के रसूल ने फर्मा है आपको अलेकुम उन पे भी तो यह हदीछ है साही हदीछ है यहूद लोग कहते ते मुसल्मान को छेड़ने के लिए अस्साम आलेकुम आप पे मौत हो तो अल्ला के रसुल ने फर्मया आपको आलेकुम आप पे भी हो तो इसकी पज़े से एक्तिलाफ है और कई हदीसे है मैं ज्यादा बहस में ने जाना चाहूँगा लेकिन ये कहना चाहूँगा कि कुछ उल्मा ये भी कहते कि आप अस्सालाम वालेकुम कह सकते क्यूंके कुरान मजीद की एक आयत है सुरह निसाम में सुरह नमबर चार आयत नमबर 86 इसमें कहा है अगर कोई आप को ग्रीट करता है अगर कोई ग्रीट करता है तो आप और बहतरीन तरीके से ग्रीट करो अगर कोई आपको ग्रीट करता है और बहतरीन तरीके से ग्रीट करो ये कमस कम उतना तो अगर कोई ASSALAMU ALIKUM کہتا ہے मुझे कहना चाहिए WALKUM ASSALAM WRAGMATULAH अगर कोई कहता ہے AUKUM ASSALAMWRAGMATULAH मुझे कहना चाहिए WALKUM ASSALAMWRAGMATULAH भर्काथो या कमस कम उत्ना ये ज़रूरी है तो इसलिए अगर कोई مس formas मुझे से आद अदाब करे तो अदाब से बेतर क्या है? अस्सलाम आलेकूं और अल्ला के रसूल के लिए कहा गया मुहम्मद स्लाव सल्म के लिए अल्ला फर्माते है जो मैंने तक्रीर में बेयान किया सुरह अंबिया में सुरा नमर एकीस आयत नमर एक सो साथ में कि हमने मुहम्मद स्लाव सल्म को नहीं बेजा लेकिन रह्मत बना के सारे इंसानों के लिए सारे आलम के लिए तो जब मुहम्मद स्लाव सल्म सारे इंसानों के लिए रह्मत बन सकते तो क्या मैं अस्सलाम मालेकूं रह्मत अल्ला नहीं कह सकता हूँ तो इजह बन्याट पे उल्मा़ का एक्विलाफ है क्या स्ससाली का अल्मा कके चिता है मैं उन उल्मा में मांता हूं जो कहते है कि आप गैर मुस्लमान को स्लाम कह सकते हैं और जाव भी बहतरी दे सकते इसी लिए जब भाई साफ ने कहा अधाप तो मैंने कर अस oloemaría कमूम की मेरे हिसाब से अस-स-स-लाम अलेकूम और भेटर है आद आप से भेटर है अस-स-स-लाम अलेकूम के आप पे सलामती हो रह्मत और बरकतों तो भाई साब मेरे नज़्बिक गहर मुसलमान के लिए सलामती चाना अच्छी चीज़ है और इसलिए मैं आपके लिए सलामत चाहता हूँ भाई साथ, भाई साथ, मैं सलामत चाहता हूँ और लेकिन सिर्फ मूठ से नहीं, मैं चाहता हूँ अमल से आप सलामत ही पाओ, इसलिए मैं कहता हूँ के तैकिक करो, कल की आउतार के बारे में, आख आपको सलामत ही इस दुन्या में रहेंगा आखरत में भी इंशालला अगला सवाल माइक नमबर तीन से वहाँ पर अगर कोई गेर मुस्लिम भाई हैं तो वह सवाल कर सकते हैं हाँ नमस्कार मेरा सवाल है कि मैं दवाई दुकान है और दवाई दुकान के बगल में मैंने दो दपके को आपस में लड़ते हुए देखा जिसमें के एक ब्रेलवी समाज और एक देवन्दी समाज था तो ब्रेलवी करते हैं के देवन्दी लोग सही नहीं है और ब्रेलवी सही है तो इसका बुनियात क्या है जर क्या है मुझे उसकी जनकारी चाहिए सवाल थोड़ा डिफिकल्ट है भाई साब ने कोई डिफिकल्ट सवाल का है लेकिन जवाब बहुत आसान है सवाल डिफिकल्ट है लेकिन जवाब आसान है जिसके करना आपका बिरुट